सुप्रिबार बच्चों, आज के हिंधी क्लास में आपको स्वागत है तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं एक नया टॉपिक तो आप सभी जानते हैं कि मैं अभी पढ़ा रही हूँ आपको कान ठीक है बच्चों? तो कान में हम लोगोंने अल्वड़ी पढ़ लिया है कि काल किसे कहते हैं और काल के कितने प्रकार होते हैं आज हम लोग उसी प्रकार को डीटेल में पढ़ने वाले हैं ओके बच्चों, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं काल तो लास्ट क्लास में लोगों ने अल्री कर लिए काल क्या होता है काल क्या है व्याकरन में प्रिया के होने के समय को काल कहते है तो व्याकरन याने ग्रामर में प्रिया का जो समय है वो कब हुआ है या हो रहा है या होने वाला है उसके समय के बारे में हमें बताता है वह ही है काल ठीके बच्चों तो काल जो है वो तीन प्रकाल के होते हैं mainly तीन प्रकाल के होते हैं वो main types क्या है भेग जो है उसके भूत काल, वर्तमान काल और भविश्यकाल अप्संद आया हो तो प्लीज इसे सबी चीजों के लिए आख्टा बहुत बहुत अनिवाब